हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Priti's Kitchen में। आज मैं बनाऊंगी क्विकली बन जाने वाली मशरूम राइस। इसको आप 10 मिनट में बनाकर खा सकते हैं। आप इसको लंच बॉक्स में भी सर्व कर सकते हैं। हमने यहाँ एक कंटेनर में डालेंगे दो बड़ी चम्मच रिफाइन ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। हमने यहाँ पर लिया है स्टार फूल, लौंग, इलायची, दालचीनी। खड़े मसाले भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे दो बड़े साइज का प्याज। हमने इसको लंबा लंबा काट लिया है। इसको डालकर हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। प्याज को हमें लगातार चलाते जाना है। ये देखिए हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च। हमने बीच से चीरा लगा दिया है। इसको भी साथ में भून लेते हैं। भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। अदरक लहसुन को अच्छी तरह से भूनना है जब तक उसका कच्चा स्मेल चला ना जाए। ये देखिए दो तीन मिनट के बाद अदरक लहसुन अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसमें डाल देंगे टमाटर। हमने यहाँ दो मीडियम साइज़ का टमाटर काट लिया है, उसको अब डाल दिया और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जल्दी से टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा नमक, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डालेंगे टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए। अब टमाटर को अच्छी तरह से तेल के साथ भूनना है। ये देखिए टमाटर भी हम लोग का अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे दो तरह का पाउडर मसाला, सिर्फ दो तरह का, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। मसाले को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अच्छी तरह से कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे मसाले को। ये देखिए हम लोग का मसाला अच्छी तरह से भून चुका है, ऑयल भी किनारे आ गया है। अब इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज का आलू। हमने इस तरह से पीसेस कर लिया है और डाल देंगे मशरूम। थोड़ा सा चला लेंगे और इसमें डाल देंगे नमक। पहले भी हमने नमक डाला था और थोड़ा सा डाल देंगे। जितना हम लोग का सब्जी है उसी हिसाब से हम नमक डाल देंगे और गैस का फ्लेम को मीडियम में रखेंगे और अच्छी तरह से मसाले के साथ कोट कर लेंगे और कवर करके रख देंगे इसको पाँच मिनट।
पाँच मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। ये देखिए, मसाला और मशरूम अच्छी तरह से पक चुका है। सब्जी में कितना सुंदर कलर भी आ गया है। अब इसमें डाल देंगे एक गिलास बासमती चावल। हमने पहले से धो के रखा है चावल को। चावल को अच्छी तरह से मिला लेंगे। कुछ सेकंड के लिए हम इसको मसाले के साथ अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा नहीं, कुछ सेकंड के लिए। अब इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। नमक आप ध्यान से डालिएगा, हमने तीन बार नमक यूज किया है। गैस का फ्लेम को मीडियम में रखेंगे। हमने यहाँ पर एक गिलास चावल लिया था, उसके हिसाब से डेढ़ गिलास पानी लेंगे। आप कटोरी में भी माप सकते हैं, जिस कटोरी में चावल मापिएगा उसी कटोरी में पानी भी। अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके बाद कवर कर देंगे चार से पाँच मिनट तक। पहले हाई फ्लेम में रखेंगे उबाल आने तक, इसके बाद मीडियम फ्लेम में। चार पाँच मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, हम लोग का मशरूम राइस बन के तैयार हो गया। गैस बंद कर देंगे और कवर लगा के रख देंगे और पाँच मिनट के लिए। ये देखिए कितना खिला खिला बना है मशरूम राइस।